हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले सिर्फ एक ही स्टॉक के बारे में एंड उससे रिलेटेड जो दो से तीन इंपॉर्टेंट न्यूज़ है उसी को कवर करने की कोशिश यहाँ पे करने वाले हैं। एक टाइप ऑफ अपडेट ही आप लोग यहाँ पे बोल सकते हो। सो दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले ज़रूर मैं आप लोगों को कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ दिखाना चाहूँगा, जैसे कि आज के दिन के लिए दो वीडियोस यहाँ पे अपलोड हो चुके हैं, राइट। ये वाला लेटेस्ट वीडियो जिसका नोटिफिकेशन बहुत लोगों को नहीं मिला, जो कि कमेंट सेक्शन में बोल रही थी, येस बैंक का वीडियो है, तो ज़रूर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगी, तो इसको देख लेना। एंड किसी ने फर्स्ट टाइम विजिट किया चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी हिट करके रख लेना। तो चलिए दोस्तों, हम ये हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड जैसे मैंने आप लोगों को बताया, यहाँ पे जो वीडियो होने वाले स्क्रीन के ऊपर आप लोगों ने देखा होगा RELIANCE INDUSTRY के बारे में। दोस्तों बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। बहुत सारे लोग नीचे कमेंट सेक्शन में भी बोलते हैं सर RELIANCE INDUSTRY के ऊपर बार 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 वीडियो क्यों? तो दोस्तों बार बार यहाँ पे कोई ज़बरदस्ती वीडियो नहीं है, जो भी न्यूज़ आती है तो उसको कवर करने की कोशिश यहाँ पे करते रहता हूँ, क्योंकि Stock Market में मैं अभी बहुत बार मैं आप लोगों को ये चीज़ें बता चुका हूँ कि आप लोगों को अपडेट रहना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप लोग अपडेट नहीं रहते हो तो उसी का सबसे ज़्यादा नुकसान आप लोगों को यहाँ पे हो सकता है। तो इसीलिए ये छोटा मोटा एक एफर्ट आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिल रहा है। सो फिलहाल RELIANCE की बात करें तो आप आज भी अभी भी देख सकते हो बिल्कुल फ्लैट आप लोगों को देखने को मिल रहा है। एंड इसके पीछे की वजह आप लोगों को ऑलरेडी पता है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है। जब तक अमेजॉन एंड फ्यूचर रिटेल जो केसेस यहाँ पे चल रहे हैं, जब तक फ्यूचर ग्रुप के जो असेट है इनको यहाँ पे नहीं मिलते RELIANCE INDUSTRY को, तब तक ये मतलब चीज़ हम लोगों को एक पैटर्न में ही देखने को मिलने वाली है। अनटिल एंड अनलेस कोई बहुत अच्छी न्यूज़ आए आ जाए तब हम लोग कह सकते हैं। बट एनीवेज अभी हम लोग यहाँ पे आ जाते हैं, ऐसी न्यूज़ को यहाँ पे हम लोग कवर करने की कोशिश करेंगे। दो न्यूज़ है जैसे मैंने आपको बताया। सो दोस्तों आप सभी लोगों को यहाँ पे पता है कि एक न्यूज़ बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर हुई थी, कौन सी वाली? टाटा की। आप सभी लोगों को पता है टाटा किसके लिए यहाँ पे कोशिश कर रहे हैं? बिग बास्केट के लिए, जो कि ग्रोसरी से रिलेटेड तीन लाख मतलब उनके जो चीज़ें रहती वो एक दिन में बेचते हैं। सो डेफिनेटली टाटा उस लाइन में हम लोग को एंटर करते हुए देखने को मिल रहे हैं। अगर हम लोग बात करें तो जैकमा के जो शेयर्स है वो भी वो यहाँ पे खरीदने वाले हैं। एंड उसी के साथ साथ अप्रॉक्सीमेटली 80% तक यहाँ पे वो स्टेक खरीद सकते हैं। अलग अलग सोर्सेज के द्वारा न्यूज़ आती रहती है, कभी 80 आता है, 70 आता है। कंट्रोलिंग स्टेक तो वो खरीदने की कोशिश करने वाले, इतना तो अंदाज़ा आ चुका है। सो डेफिनेटली टाटा ने जैसे ही ये सारी खबर हमारे सामने यहाँ पे आते हुए देखने को मिल रही है, तो आप सभी लोगों को पता है मार्केट में कंपटीशन बहुत होता है। जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा पहला वीडियो भी फाइजर की न्यूज़ आ गई कि हम लोगों को अप्रूवल चाहिए, वैसे ही अभी एस्ट्राजेनेका भी शुरू हो गई। सो दोस्तों ये बता मैं क्यों रहा हूँ आप लोगों को एग्जांपल, क्योंकि आप सभी लोग यहाँ पे देख सकते हैं RELIANCE INDUSTRY का जो रिटेल आर्म है, सो दोस्तों उन्होंने भी यहाँ पे शुरुआत कर दी। आप देख सकते हैं इंडस्ट्री के जो एक्सपर्ट है said its private grocery label will start a delivering higher margins soon. मतलब दोस्तों आप लोग यहाँ पे बोल सकते हो कि ग्रोसरी के बिजनेस में भी यहाँ पे RELIANCE INDUSTRY अभी अपना स्पीड है वो यहाँ पे बढ़ाने की कोशिश यहाँ पे करने वाली है। सो डेफिनेटली अगर आप लोग देखोगे RELIANCE का जो रिटेल आर्म है उसका जो वैल्यूएशन है पहले हम लोग को लगभग चार लाख, then सवा चार लाख, एंड अभी अगर हम लोग बात करें तो लगभग पाँच के आसपास हम लोग को जाते हुए देखने को ज़रूर मिला था।
तो उसी से चलते एक और एक हम लोगों को इसी टाइप की न्यूज़ यहाँ पे देखने को मिल रही है। सो दोस्तों ये एक जो पैरा है, ये जो आर्टिकल है, आप लोगों का सारा डाउट क्लियर कर देगा। जैसे कि आप देख सकते हो 47,000 करोड़ RELIANCE ने स्टेक सेल करके, मतलब ग्लोबल इन्वेस्टर को सेल करके जो पैसा यहाँ पे उन्होंने उठाया RELIANCE रिटेल वेंचर्स ने, is expanding its private grocery label and pushing into small towns. मतलब ये स्टेक खरीदने के बाद, मतलब बेचने के बाद, ये जो सारा पैसा यहाँ पे आने के बाद अभी वो ग्रोसरी के भी यहाँ पे जो उनका बिजनेस है उनको बहुत ही ज़बरदस्त यहाँ पे आगे लेके जाने के लिए यहाँ पे फोकस कर रहे हैं। एंड स्मॉल टाउन आप देख सकते हो उनका जो टारगेट है स्मॉल टाउन से रिलेटेड यहाँ पे शुरुआत होने वाली है। सो एकदम ओपनली हम लोग कह सकते हैं जैसे ही टाटा ने यहाँ पे एक्सेलरेट कर दिया है बिग बास्केट से रिलेटेड जो न्यूज़ सामने आई, वही चीज़ें अभी हम लोग को यहाँ पे क्लियर कट देखने को मिल चुकी है। सो दोस्तों ये तो चीज़ें आप सभी लोगों को ऑलरेडी पता है कि RELIANCE रिटेल ज़बरदस्त यहाँ पे परफॉर्मेंस दे रहा है। आप लोगों को हर चीज़ यहाँ पे मिल जाएगी, जैसे कि अपीयरेंस, फुटवेयर मिल जाएंगे, ज्वेलरीज है, इलेक्ट्रॉनिक्स भी मिल जाएंगे, टेलीकॉम, सब कुछ यहाँ पे मिल जाएगा, राइट। तो इसी से रिलेटेड दोस्तों आप सभी लोगों को पता है जियो मार्ट का इस्तेमाल करके यहाँ पे RELIANCE रिटेल एंड जियो दोनों एक साथ जोड़ के जो बिजनेस यहाँ पे डेवलप करने की कोशिश कर रहे हैं एंड उसी के साथ साथ जो ई कॉमर्स मार्केट यहाँ पे वो डेवलप करने की कोशिश कर रहे हैं, ऑनलाइन ग्रोसरी को यहाँ पे वो बहुत ज़्यादा बढ़ावा देने वाले हैं एंड इसी के चलते वो लॉन्ग टर्म ग्रोथ यहाँ पे सस्टेन करने की कोशिश करने वाले हैं। सो ऑब्वियसली अगर मैं ग्रोसरी की अगर यहाँ पे बात करूँ, सो RELIANCE INDUSTRY कोई नए इस बिजनेस में एंट्री नहीं है। ये रिटेल का जो इनका जो बिजनेस है वो 2006 से ही शुरू है, बट अभी के जो फाइट है दोस्तों वो ई, ई मतलब इलेक्ट्रॉनिकली आप लोग यहाँ पे बोल सकते हैं ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के ऊपर यहाँ पे हो चुकी है एंड इसी के चलते हम लोगों को ये सारी चीज़ें अभी डेवलप होते हुए देखने को मिल रही है। सो दोस्तों अगर हम लोग इसकी रेंज की बात करें तो आप देख सकते हैं फिलहाल जो सेल यहाँ पे हो रहा है गुड्स की बात करें तो लगभग 12,000 स्टोर्स आप अप्रॉक्सीमेटली यहाँ पे पकड़ सकते हो। एंड अगर हम लोग सिटीज़ एंड टाउन्स की बात करें तो 7,000 सिटीज़ एंड टाउन्स में ये सारी चीज़ें देखने को मिल रही है। बट जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि ये जो चीज़ें पुरानी थी, अभी आप लोगों को क्या करना पड़ेगा, ये ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के ऊपर सब कुछ अभी ऑनलाइन के ऊपर डिपेंड है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि डीमार्ट ये कंपनी खराब नहीं है, आज भी आप देख, देख सकते हो 2500 को भी टच किया था उसने। कंपनी खराब नहीं है, बट जब तक ये ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के ऊपर एग्रेसिवली नहीं आती तब तक हम लोग कह सकते हैं कि जो RELIANCE रिटेल का जो प्रभाव रहेगा वो बहुत ही हाँ, मतलब हम कह सकते हैं बहुत ही ज़्यादा रहने वाला है। एंड रिटेल का तो बिजनेस आप सभी लोगों को पता है बेस्ट बिजनेस होता है एंड यहाँ पे कंपटीशन भी बहुत रहता है। सो डेफिनेटली हम लोग कह सकते हैं जो फर्स्ट न्यूज़ यहाँ पे हम लोगों ने देख ली RELIANCE रिटेल या फिर आप लोग बोल सकते हो ग्रोसरी से रिलेटेड जो कि उनका बिजनेस बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं, वो सिंपली हम लोग कह सकते हैं कि टाटा ने यहाँ पे अपने बिजनेस को बढ़ाने के लिए बिग बास्केट के साथ वहाँ पे डील करने की वो कोशिश कर रहे हैं, उसी से रिलेटेड RELIANCE अभी इस चक्कर में यहाँ पे आगे बढ़ते हुए हम लोग को देखने को मिल रहा है। सो दोस्तों यही खूबी है जो मैं बार-बार आप लोगों को बता रहा हूँ कि Stock Market में देख लेना कि कितना स्पीड आपको यहाँ पे मेंटेन करना पड़ता है। अगर थोड़ा सा कोई आगे चला गया तो यहाँ पे बहुत बड़ी दिक्कतें हो जाती है। एंड इसलिए मैंने बीच में वीडियो भी बनाया था कि लास्ट टाइम कि एयरटेल के जो कस्टमर अगर आप देखो कि लगभग 23 लाख कस्टमर उनके पास एक्स्ट्रा चले गए। एंड ये सेकंड मंथ है ऐसे, जैसे कि लास्ट मंथ में भी ज़्यादा गए थे एयरटेल के पास एंड इस वक्त भी गए थे। सो बहुत सारे लोग पूछ रहे थे सर इसमें क्या ब्रेकिंग न्यूज़ है? ब्रेकिंग न्यूज़ ज़रूर है, आप अगर बिजनेस करते तो आप लोगों को ज़रूर पता चलता कि आपके दुकान के जो लोग हैं वो आपकी दुकान नहीं बल्कि आपके बाजू वाले जो कॉम्पिटिटर की दुकान है वहाँ पे चला जाने के लिए मतलब शुरुआत हो चुकी है। सो ऑब्वियसली आप लोगों को कुछ तो नए ऑफर्स लाने पड़ेंगे, कदम उठाने पड़ेंगे। तो ये चीज़ें मतलब बोलते हैं ना फोकस रखना पड़ता है, तो वो हम लोग को फिलहाल यहाँ पे देखने को मिल रहा है। सो दोस्तों ये तो हो गई फर्स्ट न्यूज़। अभी हम लोग आ जाते हैं सेकंड न्यूज़ के ऊपर। सो दोस्तों सेकंड न्यूज़ अगर हम लोग यहाँ पे देखेंगे तो वापस RELIANCE INDUSTRY की यहाँ पे बात हो रही है, India largest corporate as per market capitalisation भी आप लोग बोल सकते हो। तो यहाँ पे उन्होंने क्या कर दिया है, यहाँ पे RELIANCE INDUSTRY ने यहाँ पे रेस कर दिया है लगभग dollar one point four billion. And ये 1.4 बिलियन उन्होंने क्यों रेस किए? Just to repay its existing foreign loans. यहाँ के लोन्स नहीं, वो उनके जो फॉरेन के लोन है उसको रीपे करने के लिए, क्लियर कट लिखा हुआ है, रीपे करने के लिए उन्होंने इतना बड़ा फंड यहाँ पे फिलहाल रेस किया है dollar one point four four billion. So किस, किसने इसकी मदद की वो भी हम लोग देखेंगे, बट फिलहाल ये जो ट्रांजैक्शन है हम लोग को लास्ट वीक यहाँ पे होते हुए देखने को मिला था। एंड इसके लिए जो सिग्नेचर यहाँ पे किया है लगभग 14 international banks have sign up for the transaction last week. तो ये भी चीज़ें हम लोग को देखने को क्लियर कट मिल चुकी है। उसी के साथ साथ अगर हम लोग बात करें the proceeds will be used, proceed मतलब जो पैसा यहाँ पे अभी इनके पास आया है तो ये पैसा कहाँ पे इस्तेमाल करने वाला है, जो हम लोगों ने शुरुआत में ही पढ़ लिया दो लाइन में, RELIANCE INDUSTRY to repay the loan of its subsidiary, कौन सा, RELIANCE होल्डिंग यूएसए। सो हम लोग कह सकते हैं कि RELIANCE ने यहाँ पे पैसा पे करने के लिए यहाँ पे पैसा उठाया है, ऐसा भी अगर आप लोग बोलोगे तो शायद से एक गलत साबित नहीं हो सकता। सो डेफिनेटली हम लोग कह सकते हैं कि इंटरनेशनल लेवल पे ये सारी चीज़ें हम लोग को होते हुए देखने को मिल रही है। एंड इसमें कौन-कौन से बैंकर्स भी है वो भी हम लोग यहाँ पे देखने की कोशिश करेंगे, जैसे कि आप लोग ईजिली यहाँ पे पढ़ सकते हो। The banker close to the development said the sum of the largest bank such as State Bank of India, SBI, Citi Bank, Barclays and DBS Bank, ये हम लोगों को यहाँ पे पार्टिसिपेट होते हुए देखने को मिल रहे हैं। किसके लिए? डेप्ट फंड रेस के लिए by the company RELIANCE INDUSTRY हम लोग यहाँ पे बोल सकते हैं। तो ये सारा पैसा हम लोग कह सकते हैं कि किसके लिए उठा है, सिर्फ अपना फॉरेन लोन पे करने के लिए RELIANCE INDUSTRY ने यहाँ पे जमा करते हुए, रेस करते हुए हम लोग को देखने को मिला है, जो कि एक बहुत भारी रकम क्लियर कट आप लोगों को देखने को मिल रही है। सो ये दो इंपॉर्टेंट न्यूज़ थी जिसके चलते हम लोग यहाँ पे बात करें। एंड एज यूजुअल जो लोग बार बार यहाँ पे पूछ रहे हैं सर फ्यूचर रिटेल से रिलेटेड कोई अपडेट, तो दोस्तों मैं आपको बता चुका हूँ कि यहाँ पे जो, जो भी अपडेट होगा, मतलब अच्छी न्यूज़ आएगी तो क्लियर कट रैली देखने को मिलेगी, बुरी न्यूज़ आएगी तो क्लियर कट गिरावट देखने को मिलेगी। सो फिलहाल आप देख सकते हैं कोई मूवमेंट नहीं है, पॉइंट पॉइंट पे ये मतलब पॉइंट में 0.13, 0.23 ऐसे में अगर स्टॉक चलता है तो समझ लेना कि यहाँ पे जब कोई न्यूज़ फिलहाल तो आई नहीं है। सो डेफिनेटली हम लोग कह सकते हैं कि अमेजॉन ने बुरी तरीके से इनको जकड़ के रखा है, जो कि अमेजॉन खुद चाहता था, क्योंकि RELIANCE INDUSTRY का जो रिटेल आर्म जिस तरीके से तेज़ी से भाग रहा था, तो उसको लगाम लगाने के लिए अमेजॉन ने यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं कि इस तरीके का खेल भी यहाँ पे खेला है। सो कोर्ट में अभी क्या होता है वो तो अभी भी पेंडिंग है, क्योंकि आप सभी लोगों को पता है अभी फिलहाल फ्यूचर रिटेल के लिए एक एडवांटेज वाली बात ज़रूर है कि कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया ने कोई भी इनके डील पे आपत्ति नहीं जताई है, तो उनका जो अप्रूवल रहेगा शायद से कोर्ट में एक सॉलिड एविडेंस करके सामने उभर कर आ सकता है। सो ये सारी चीज़ें अगर हम लोग देखें तो हम लोग को अच्छी खासी रैली फ्यूचर रिटेल में भी देखने को बीच में मिली थी, बट वापस लोअर सर्किट क्यों देखने को मिले थे, क्योंकि अगर हम लोग सिंगापुर आर्बिट्रेट की अगर हम लोग बात करें तो फ्यूचर ग्रुप ने कहा था कि फ्यूचर रिटेल को इसमें मत घसीटो, हम लोगों की जो चीज़ें चल रही है फ्यूचर कूपन के साथ चल रही है, तो उन्होंने कहा कि आप इसको सेपरेट नहीं कर सकते, दोनों चीज़ों को आप लोगों को एक साथ लेके ही चलना पड़ेगा। एंड then again हम लोगों को लोअर सर्किट देखने को यहाँ पे मिला था। एक महीने का चार्ट पैटर्न ठीक रहेगा, हाँ ये देखिए यही सारी कहानी है जो कि अभी मैंने आप लोगों को बताई, ये वही चीज़ें डिस्क्राइब करती है। सो दोस्तों RELIANCE INDUSTRY से रिलेटेड भी दो बड़े अपडेट मैंने आपको यहाँ पे बता दिए। एंड जाते जाते एक बार RELIANCE INDUSTRY का आज के दिन का परफॉर्मेंस कैसे, तो एक चीज़ ज़रूर समझ में आती कि 44% की डिलीवरीज, मतलब 2000 के नीचे बहुत सारे ब्रोकर्स ने भी कहा था कि अच्छा खासा मौका है, यहाँ पे आप लोग खरीद के रख सकते हो। वापस कहना चाहूँगा दोस्तों, जो लोग मुझे पूछते रहते सर क्या ये लेवल सही है, देखिए कंपनी आपको पसंद आनी चाहिए, अगर कंपनी पसंद है तो ऑब्वियसली वो कंपनी ऊपर ही जाएगी। सो आप में अगर पेशेंस है तो ही आप लोग यहाँ पे रहना चाहिए, क्योंकि मैं बार-बार आप लोगों को बोलता हूँ कि कंपनी खराब नहीं है, बट जो वर्स्ट सिचुएशन है उसको पकड़ के चलिए कि कल अगर सऊदी अरेमको की डील नहीं हो गई, न्यूज़ आ गई, फ्लैश हो गई, तो स्टॉक गिरेगा, तो क्या आप मेंटली प्रिपेयर हो तो ही एंटर करना, क्योंकि ये चीज़ें कंट्रोलेबल नहीं है। मैं भी नहीं बता सकता कि सऊदी अरेमको की डील होगी नहीं होगी। उसके बाद कोर्ट में अगर कुछ हो गया, इनके फेवर में डिसीजन नहीं गया, then again down हो जाएगा। सो ये चीज़ें में समझने के लिए आप में उतना मतलब बोलते हैं ना पेशेंस होनी चाहिए एंड मैच्योरिटी होनी चाहिए कि हाँ इससे कोई RELIANCE INDUSTRY को फ़र्क नहीं पड़ेगा, इसके लिए हम मुझे ज़्यादा टाइम होल्ड करना पड़ सकता है। सो RELIANCE INDUSTRY में अगर आप लोग निवेश कर रहे हो तो ये दो पॉइंट, ये दो फैक्टर बहुत ही आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि आपको टाइम बहुत ज़्यादा देना पड़ेगा। अगर आप शॉर्ट टर्म के लिए यहाँ पे आते हो तो बहुत ही ज़्यादा रिस्क है, क्योंकि शॉर्ट टर्म में अगर आप लोग जाते हो और आपके फेवर के मुताबिक डिसीजन नहीं आता है तो शायद से आपका पैसा अटक जाएगा एंड आपको अगर रीपे करना होगा फटाफट तो आप अटक जाओगे। सो लॉन्ग टर्म के हिसाब से कोई चिंता की, लॉन्ग टर्म के हिसाब से सभी शेयर अगर देखोगे फंडामेंटली स्ट्रांग तो वो अच्छे ही होते हैं। कितना भी आप होल्ड करो कभी ना कभी वो इतना तेज़ भागेंगे कि सारी रिकवरी करके आपको दे देंगे। सो आई आशा करता हूँ जिन लोगों का भी ये डाउट था मैंने वो भी क्लियर कर दिया है। सो अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना। आप भी देख सकते हो कि कंप्लीट फ्लैट यहाँ पे चल रहा है, जब तक कोई भी न्यूज़ अच्छी खासी सामने नहीं आती तब तक यही परफॉर्मेंस हम लोग को देखने को मिलने वाला है। बुरा इस बात का लगता है जब मार्केट हाई पे चल रहा है तब RELIANCE जैसा शेयर हम लोग को चलते हुए देखने को नहीं मिल रहा है, बट ये पार्ट होता है Stock Market का, ये पार्ट होता है लाइफ का, जो कि आप लोगों ने एक्सेप्ट जरूर करना चाहिए। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।